ठंड के मौसम में मेथी खाने का तो अलग ही मज़ा होता है। जब मैं आज मेथी लेके आई बाज़ार से तो मैं सोची कि क्या बनाया जाए, आज कुछ अलग बनाते हैं। तो दिमाग में आइडिया आया क्यों ना आज इसका नमकीन बनाते हैं, जिसे खुरमा भी कहते हैं। और आप लोग के यहाँ क्या कहते हैं वो कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। तो चलिए स्टार्ट करते हैं इसके बनाने की प्रोसेस। एक बंच हमने मेथी ले लिया और उसकी लीफ तोड़ के अलग कर दिए थे और उसको अच्छे से वॉश करने के बाद अब हम इसे कट कर लेते हैं। हम इसको छोटे छोटे भाग में अच्छे से कट कर लेंगे। हम जो कट करने के बाद प्रोसेस करने वाले, हम इसे भूंजने वाले। अगर आप चाहें तो इसे भून सकते हैं, नहीं तो ऐसे भी आटे में डाल के आप बना सकते हैं। बट भूनने से ये होता है कि इसका जो कड़वापन रहता है वो थोड़ा कम हो जाता है, इसलिए हम इसे भूनने जा रहे हैं। हमारा कढ़ाई गर्म हो चुका है। अब हम इसमें सरसों का तेल डाल लेंगे और उसमें एक चम्मच जीरा और कटी हुई हरी मिर्ची डाल देंगे। थोड़ा उसे रोस्ट करने के बाद हम उसमें जाए डालेंगे लहसुन अदरक का पेस्ट। लहसुन अदरक का भी पेस्ट हम थोड़ा अच्छे से भून लेंगे। उसके बाद हम डालेंगे मसाला। आधा चम्मच हल्दी डाल लेंगे, आधा चम्मच धनिया पाउडर, आधा चम्मच हम गरम मसाला डालेंगे और स्वाद अनुसार नमक डाल लेंगे। और थोड़ा सा हम इसमें अजवाइन डालेंगे स्वाद के लिए। आप अजवाइन को हाथ से मीस के भी डाल सकते हैं, नहीं तो ऐसे भी डाल सकते हैं। ये सब मसालों को अच्छे से भुनने के बाद हम इसमें डालेंगे कटी हुई मेथी। हमें इसे अच्छे से लो फ्लेम में भून लेना है। उसके बाद थोड़ा हाई फ्लेम करने के बाद हम इसे अच्छे से मिला देंगे और आप देख सकते हैं कि इसमें पानी छोड़ दिया है क्योंकि ये ताज़ा मेथी का पत्ता था। अब हम जब तक भूंजेंगे जब तक इसका पानी सोख ना ले। हमारा पानी लगभग सोख चुका है। हम गैस बंद कर देते हैं। अब हम नेक्स्ट प्रोसेस की ओर चलते हैं। एक बर्तन में हम आटा ले लेंगे। आपको जितना आटा चाहिए उसके अकॉर्डिंग आप ले सकते हैं। मैंने दो कप आटा ली हूँ। उसके बाद जो मेथी का पत्ता भूंजे थे वो मेथी डाल दिए हैं इसमें। उसके बाद हम इसमें थोड़ा सा अजवाइन डालेंगे, थोड़ा सा इसमें नमक डालेंगे जिससे कि आटा में भी थोड़ा सा नमक का स्वाद आए। और क्रिस्पी बनाने के लिए थोड़ा सा हम इसमें ऑयल डालेंगे। आप चाहें तो इसमें घी भी डाल सकते हैं। अब हमें ये सबको अच्छे से मिला लेना है। मिलाने के बाद हम इसमें पानी डाल के अच्छे से इस आटा को गूंद लेंगे। ये हमारा आटा रेडी हो गया है। हम इसमें से अब छोटा सा एक लोई ले लेंगे।
एक फ्लोर पे हम थोड़ा सा आटा डालेंगे, उसके बाद हम इस लोई को रख के बेल लेंगे। आप चाहे तो जैसे कि हमने आटा मिलाया, आप उसमें मैदा भी मिला सकते हैं, थोड़ा सूजी भी और बेसन भी मिला सकते हैं, बट मुझे वो सब नहीं मिलाना था, मुझे सिर्फ आटे का बनाना था, तो सिर्फ मैं इसमें आटा यूज़ कर रही हूँ। तो आप अपने अकॉर्डिंग वो सब भी मिला सकते हैं। हमें इसे पतला बेलना है क्योंकि जब वो हम उसे फ्राई करेंगे तो पतले से वो क्रिस्पी ज़्यादा अच्छे से होगा, तो हम इसे पतला बेलेंगे। आपको अगर मोटा खाना है तो आप उसे मोटा भी बेल के कट कर सकते हैं। हमने ये गोल कर लिया है। अब हम इसके साइड साइड से कट कर लेंगे। साइड साइड से कट करने के बाद हम अब इसको तिरछे में काटेंगे। हमें इसे ऐसे काटना है जिससे कि बर्फ़ी का शेप आए। आप चाहे तो स्क्वायर में भी काट सकते हैं, रेक्टेंगल में भी काट सकते हैं, आपके अकॉर्डिंग आप इसे किस टाइप का देना चाहते हैं। मुझे था कि मुझे ये बर्फ़ी के शेप में ही काटना है तो मैं वैसे ही कटिंग करी हूँ, तो आप अपने हिसाब से भी काट सकते हैं। देख सकते हैं हमारा ये बर्फ़ी शेप में कट हो गया है। अब हम एक कढ़ाई में तेल गरम कर लेते हैं। हमारा तेल गरम हो चुका है। अब हम इसमें कटी हुई नमकीन सारा डाल देते हैं। हमें इसे फ्राई तेज़ आंच में ही करना है। ये हमारा क्रिस्पी मेथी का नमकीन बनके तैयार हो गया। आपको ये वीडियो कैसा लगा कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। और ठंड का मौसम आ गया, आप भी ये ज़रूर बनाइएगा अपने घर में और कमेंट करके बताइएगा कि आप कैसा बना। Okay bye.